हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा वीडियो है मुख्य द्वार, एक तो फाटक, मुख्य फाटक, और उसके बाद घर में एंटर होते समय एक लकड़ी का बहुत बड़ा दरवाज़ा होता है जो हमारा मुख्य द्वार होता है। मेहमान भी वहीं से आते हैं और दिनचर्या में उस दरवाजे का प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है, वही मुख्य द्वार है। और यदि वह आपने घर बनाते समय मुख्य फाटक को और मुख्य दरवाजे को गलत दिशा में रख दिया या गलत स्थान पर रख दिया तो आपके घर में रोग, शोक, भय, हानि, दुर्घटना, पारिवारिक सदस्यों को कष्ट आदि संभावनाएं बढ़ जाती है। इसके लिए फिर आप वास्तुशास्त्री से मिलते हैं, वह आपसे हजारों लाखों रुपए लेकर उस काम को करता है और तोड़फोड़ भी करता है। आजकल तो नक्शे बनते हैं, लाखों रुपए में नक्शे बनते हैं। लोग मकानों पर भी करोड़ों रुपए खर्च करते हैं। उसके बाद भी यदि दरवाज़ा आपने गलत दिशा में रख दिया या गलत स्थान पर रख दिया तो आपके लिए बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। तो आप शुरू से अंत तक इस वीडियो को पूरा देखें। एक तो मुख्य फाटक कहाँ रखनी चाहिए और मुख्य दरवाज़ा जिससे आप एंटर करते हैं वह कहाँ होना चाहिए। अभी आप गृह आरंभ कर रहे हैं, मकान का नक्शा आप बनवा चुके हैं तो आपके लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन जिनका मकान बन चुका है उनको समस्याएं आ रही है तो उसका भी कारण इसी वीडियो से पता लग सकता है। तो सबसे पहले तो आप इस चार्ट को देखें, यहाँ पर एक चार्ट बना हुआ है इक्यासी एटी वन वास्तु पद। इसमें नौ पूर्व में, नौ उत्तर में, नौ पश्चिम में, नौ दक्षिण में कॉलम बने हुए हैं, खंड बने हुए हैं, आपको दिखाई दे रहे होंगे, ध्यान से देखें। पूर्व दिशा में यदि आपको द्वार रखना है तो जयंत, इंद्र और सूर्य, ध्यान से देखें, जयंत, इंद्र और सूर्य, जो ब्लैक आपको तीन खंड दिख रहे हैं वहीं पर दरवाजा और घर की मुख्य फाटक रखनी है। इससे भिन्न स्थान पर रखते हैं तो उसकी समस्याएं क्या हो सकती है वह भी बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर सभी के नाम भी लिखे हुए हैं तो आप नाम से समझ लेंगे। यदि आपको उत्तर में दरवाज़ा रखना है तो सोम और भल्लाट पर आपको दरवाज़ा रखना होगा, तभी आपके घर में सुख शांति रहेगी। यदि पश्चिम में दरवाज़ा रखना चाहते हैं तो वरुण, पुष्पदंत, सुग्रीव, ये तीन जो खंड है, यहाँ पर आप दरवाज़ा रखेंगे तो बहुत शुभ रहेगा। इसकी गणना भी है, वह भी बताऊंगा। और यदि दक्षिण में दक्षिण में यदि आप द्वार रखना चाहते हैं तो वृक्षत, यम, गंधर्व, तीन ब्लैक खंड हैं, वहां पर दरवाज़ा आपको रखना चाहिए, तभी जाकर घर में शुभता रहती है, शुभ स्थितियां बनती है। अब होता यह है कि हम दरवाज़ा आगे पीछे कर देंगे तो घर में समस्याएं उत्पन्न हो जाएगी। सबसे पहले पूर्व दिशा की बात कर लें। आपका मकान जो बना हुआ है उसकी बाउंड्री पर जहां फाटक रखी हुई है, तो जहां फाटक रखनी है वह दीवार यदि पूर्व में है, पूर्व में फाटक रखना चाहते हैं तो पूर्व दीवार की लंबाई के नौ भाग करें, नौ टुकड़े करें। और जैसा कि इस चित्र में आपको दिखाई दे रहा है, शिखी और पर्जन्य, शिखी पर्जन्य को छोड़ देवें, जयंत, इंद्र और सूर्य पर फाटक रखें और उसके बाद सत्य, वृष, अंतरिक्ष, अनिल को आप छोड़ देवें। तो जहां ब्लैक डॉट बना हुआ है वहीं पर फाटक रखनी है। आपकी दीवार मान लीजिए पूर्व में नब्बे फीट है तो नौ टुकड़े कर दिए दस दस फीट की, तो ईशान कोण से अर्थात उत्तर और पूर्व के बीच वाले कोने से शिखी और पर्जन्य बीस फीट छोड़कर फिर फाटक रखनी है तीस फीट की, या तीस फीट के अंदर ही आपको फाटक रखनी चाहिए। इसी प्रकार जब घर में एंटर करते हैं तो मकान आपने बना रखा है, कुछ कम साइज है, तो उसके हिसाब से नौ भाग करके आपको दरवाज़ा रखना है। इसी प्रकार से सभी दिशाओं में आपको दरवाजे रखने चाहिए। उत्तर में भी सोम और भल्लाट, उत्तर दिशा के भी नौ टुकड़े करें और जहां सोम और भल्लाट हो उसी जगह पर आपके आसपास में यदि कोई वास्तुशास्त्री है तो वह आपको बताएगा। और बहुत सी बार वास्तुशास्त्री भी इस बात को ध्यान में नहीं रखते हैं और उससे एक व्यक्ति लाखों रुपए खर्च कर कर जो मकान बना रहा है उसमें उसको नुकसान ही भोगना है। पश्चिम में रखें तो पुष्प, दंत, वरुण, सुग्रीव, ये तीन जो पॉइंट है, वरुण, पुष्पदंत, सुग्रीव, इन्हीं बिंदुओं पर आपको दरवाज़ा रखना होगा। फाटक भी यहीं पर रखनी होगी इसी सीध में। आजकल आप देखते हैं मकानों में कॉर्नर पर फाटक होती है, जो कि बहुत ही अशुभ होती है। कॉर्नर पर फाटक बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। और दक्षिण में रखें तो वहाँ के भी पॉइंट आपको दिख रहे हैं, यम, गंधर्व, व्रत, क्षत, तो यहाँ आप दरवाज़ा रख सकते हैं। अब इसके अलावा अगर आपका दरवाज़ा थोड़ा सा भी आगे पीछे होता है वास्तु के अनुसार तो उसकी क्या रिजल्ट हो सकते हैं वह भी मैं आपको एक ऑथेंटिक पुस्तक के माध्यम से आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुनें। सबसे पहले तो शिखी की बात करें।
इस चित्र को ध्यान से देखें, शिखी पर देखें। शिखी पर अगर किसी का दरवाजा है पूर्व दिशा में या उत्तर में भी शिखी पर है, तो इस स्थान पर द्वार बनाने से दुख, हानि और अग्नि भय होता है। पर्जन्य पर अगर आप बना रहे हैं तो इस स्थान पर कन्याओं की वृद्धि, लड़कियां ज़्यादा होती है, निर्धनता, शोक की वृद्धि होती है। जयंत पर रखेंगे तो धन की प्राप्ति होगी, इंद्र पर रखेंगे तो राज सम्मान मिलेगा, सूर्य पर रखेंगे तो धन की प्राप्ति होगी। इसीलिए जयंत, इंद्र, सूर्य शुभ हैं। तो अब इसके बाद चलें सत्य पर। सत्य पर अगर स्थान पर आपका दरवाज़ा है, थोड़ा सा भी आ रहा है तो चोरी का खतरा रहता है। घर में कन्याओं का जन्म अधिक होता है, असत्य भाषण की अधिकता होती है। घर में जो बच्चे होते हैं छोटे छोटे, वे भी झूठ ज़्यादा बोलते हैं, तो ऐसी स्थिति भी बन जाती है। फिर वृष की बात करें, इस स्थान पर द्वार बनाने से क्रूरता रहती है, अति क्रोध तथा पुत्र की हानि होती है। अंतरिक्ष इस स्थान पर चोरी का भय रहता है। तो पूर्व दिशा की सारी स्थितियां आपने समझ ली। इसी प्रकार से दक्षिण दिशा में अगर चलें तो अनिल, अनिल ध्यान से देखें इस चित्र में अनिल पर द्वार है, द्वार का कोई भी हिस्सा अनिल पर आ रहा है तो संतान की कमी और संतान की मृत्यु भी हो जाती है। संतान को कष्ट होता है, संतान उल्टी सीधी हरकतें करेगी, बहुत ज़्यादा गुस्सा करेगी। पूषा, पूषा पर यदि अगर आपका द्वार हल्का सा भी आ रहा है तो इस स्थान पर आप जहां भी नौकरी करेंगे वहां पर भी आपको समस्याएं रहेगी कामकाज में, और व्यर्थ की परेशानियां यहां पर भी आएगी। वितथ पर दरवाजा है तो यहाँ पर भी भय की प्राप्ति होती है। इसके अलावा व्रत क्षत यम गंधर्व पर आप दरवाजा रख सकते हैं, धन पुत्र आदि की प्राप्ति होती है, यश की प्राप्ति होती है, निर्भयता समाप्त होती है, धन की वृद्धि यम पर होती है। कहीं कहीं यम को बुरा भी माना है लेकिन फिर भी शुभ है। भृंगराज, इस स्थान पर अगर आपके दरवाजे का मुख्य द्वार का हिस्सा आता है, फाटक का हिस्सा आता है, चाहे फैक्ट्री हो घर हो, तो यहाँ पर भी चोरी, निर्धनता, व्याधि, भय आदि समस्याएं रहती है। मृग, मृग पर आपका है तो पुत्र के बल का नाश होता है, पुत्र जो बलवान होकर भी उसके बल का नाश हो जाता है, निर्बलता, रोग, भय होता है। पश्चिम में चलें, पिता स्थान पर पुत्र हानि, निर्धनता, शत्रुओं की वृद्धि, दौवारिक पर भी स्त्री को कष्ट तथा शत्रु वृद्धि होती है। घर का ढलान यदि दक्षिण में है तब भी स्त्रियों को कष्ट होता है। सुग्रीव लक्ष्मी प्राप्ति देता है। पुष्पदंत पर दरवाजा है तो पुत्र और धन की वृद्धि होती है। वरुण पर है तो सौभाग्य धन की प्राप्ति होती है। तो ये सारी स्थितियां आपने समझ ली।
असुर पर है तो नाम से ही पता लग रहा है, राजभय, दुर्भाग्य और समस्याएं उत्पन्न होती है। बहुत से स्थानों पर यहाँ असुर पर लाभ भी लिखा है, लेकिन वास्तविक तौर से देखें तो यह अशुभ ही है। शोष पर देखें तो धन का नाश, दुखों की प्राप्ति। पाप यक्षमा पर अगर देखें तो रोग और शोक बढ़ जाता है। इसी प्रकार से उत्तर में जाएं तो रोग पर जाएंगे, रोग को ध्यान से देखें। इस स्थान पर द्वार बनाने से मृत्यु, रोग, स्त्री की हानि, घर में जितनी भी स्त्रियां हैं उनको कष्ट, शत्रुओं की वृद्धि होती है, निर्धनता रहती है, पैसा नहीं आता है। नाग पर है तो शत्रु की वृद्धि होगी, निर्बलता हो जाएगी, शरीर में कमजोरी रहेगी। दुख, स्त्री दोष, स्त्री के शरीर में भी दोष और मानसिकता में भी दोष उत्पन्न होंगे, घर में कलह का वातावरण रहेगा। और मुख्य स्थान पर द्वार बनाने से हानि होती है। कहीं कहीं यहाँ पर थोड़ा सा लाभ लिखा है तो ऐसी समस्या वाली बात नहीं, लेकिन नाग पर तो कष्ट होता ही है। बल्लाट पर देखें तो यहाँ पर धन धान्य की प्राप्ति होगी। सोम और भल्लाट संपत्ति देने वाले हैं, पुत्र की प्राप्ति, धन की प्राप्ति बहुत अच्छे हैं। सोम और भल्लाट पर आप दरवाजा रख सकते हैं। भुजंग, पुत्रों से शत्रुता होती है, बहुत सी बार पिता पुत्र में बनती नहीं, ऐसी स्थिति बन जाती है, दुखों की प्राप्ति होती है। लेकिन यहाँ पर भी धन जरूर आता है, लेकिन पुत्रों से कष्ट मिलता है। अदिति, इस स्थान पर यदि आपने दरवाजा रखा तो स्त्रियों में दोष उत्पन्न होगा, घर की स्त्रियों में कोई न कोई अशुभ बात खड़ी होगी, उनकी मानसिक स्थिति खराब हो जाएगी, शत्रुओं से भी बाधा रहेगी, शोक की प्राप्ति होगी। और अंतिम दिति, दिति इस स्थान पर यदि आपने द्वार बना दिया तो निर्धनता रहती है, रोग दुख विघ्न बाधा आती है। तो आपको जो ये ब्लैक डॉट दिख रहे हैं इसको आप बिल्कुल कंपास से सीधा नापें, सही स्थान को खोजें, कहाँ पर जयंत इंद्र सूर्य है पूर्व दिशा में। यदि उत्तर में द्वार बनाना चाहते हैं तो सोम बल्लाट हो, दक्षिण में व्रतक्षत यम गंधर्व हो और पश्चिम में वरुण पुष्पदंत और सुग्रीव हो। इन्हीं स्थानों पर यदि द्वार बनाएंगे तभी आपको लाभ हो जाएंगे, लाभ बढ़ जाएगा, घर में सुख शांति रहेगी, धन की प्राप्ति होगी। उल्टे सीधे स्थानों पर दरवाज़ा रखते हैं, इसका बहुत बड़ा दोष लगता है। और एक बात और ध्यान में रखें कि दरवाज़ा सबसे जो मुख्य दरवाज़ा होता है उसे उसकी चौखट बनती है। आज तो आजकल तो चौखट बनती ही नहीं, लेकिन उसका भी विधि विधान से पूजा करके और सही समय पर उसको रखना चाहिए। उसके बारे में भी मैं आगे बताऊंगा कि दरवाज़ा किस समय किस तिथि में रखना चाहिए, उत्तर दिशा में कब रखना चाहिए, पूर्व में कब रखना चाहिए। लेकिन आज का वीडियो यह है कि ये जो ब्लैक डॉट दिख रहे हैं यहीं पर दरवाज़ा होना चाहिए। थोड़ा सा भी इधर उधर हो गया तो घर में क्लेश, उपद्रव, समस्याएं, संतान को कष्ट, स्त्री को कष्ट, समस्याएं रहती है। और मुख्य फाटक भी कॉर्नर पर ना रखें, इसी चित्र के अनुसार नाप करके रखें। किसी भी दिशा में फाटक रखनी है तो उस दिशा की दीवार को नाप लेवें और उसके नौ टुकड़े करें और एक एक टुकड़े का मान निकाल कर आप इस प्रकार से फाटक रख सकते हैं, दरवाज़ा भी रख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए यदि आप संपर्क करेंगे, यहाँ मैसेज करेंगे तब भी आपको बताऊंगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।